दोस्तों, यदि आपके पास कोई भी क्रेडिट कार्ड है और आप क्रेडिट कार्ड के माध्यम से कोई भी सामान ऑनलाइन ईएमआई पर खरीदना चाहते हैं तो आप लोग किस तरह से ईएमआई पर कोई भी प्रोडक्ट खरीदेंगे, चलिए आपको हम डिटेल में दिखाते हैं।
दोस्तों, आप अमेज़न ऐप को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद जो भी प्रोडक्ट आपको लेना है आप यहाँ पर वह प्रोडक्ट सेलेक्ट कर लेंगे, या फिर आप यहाँ पर प्रोडक्ट का नाम सर्च भी कर सकते हैं। जैसे कि हमें सोनी का कैमरा लेना है तो हम यहाँ पर सर्च कर लेते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर प्रोडक्ट पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए डिटेल में आ गया है। चलिए इसके बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आप यहाँ से इस प्रोडक्ट का डिटेल देख सकते हैं। चलिए इसके बाद आप यहाँ पर बाय now पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर यदि आपने पहले किसी बैंक का क्रेडिट कार्ड को सेव करके रखा है तो यहाँ पर वह शो करता है, लेकिन यदि आप पहली बार क्रेडिट कार्ड के माध्यम से कोई भी प्रोडक्ट खरीद रहे हैं तो आपको यहाँ पर क्रेडिट कार्ड को ऐड करना होगा। इसके लिए आप नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर देखिए लिखा ऐड ए न्यू क्रेडिट और डेबिट कार्ड, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए क्रेडिट कार्ड का डिटेल फिलअप करने के लिए आ गया है, तो आप इस बॉक्स में जो भी क्रेडिट कार्ड पर नाम लिखा हुआ है आप यहाँ पर नाम फिलअप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर है कार्ड नंबर, तो आप यहाँ पर क्रेडिट कार्ड का नंबर फिलअप कर लेंगे। आप यहाँ से क्रेडिट कार्ड का एक्सपायरी मंथ और ईयर सेलेक्ट कर लेंगे। आप यहाँ पर क्लिक करके मंथ सेलेक्ट कर लेंगे और आप यहाँ से ईयर सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर इंटर कार्ड डिटेल्स पर क्लिक करेंगे तो जो भी बैंक का आपके पास क्रेडिट कार्ड है आप यहाँ पर उसका डिटेल फिलअप कर लीजिए। चलिए मेरे पास H D F C bank का क्रेडिट कार्ड है तो हम यहाँ पर H D F C bank के क्रेडिट कार्ड का डिटेल फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर क्रेडिट कार्ड का डिटेल फिलअप करने के बाद इंटर कार्ड डिटेल्स पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए क्रेडिट कार्ड ऐड हो चुका है। इसके बाद यहाँ पर इंटर सीवीवी, तो क्रेडिट कार्ड के पीछे में तीन अक्षर का सीवीवी नंबर रहता लिखा हुआ, आप यहाँ पर वह फिलअप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर पे इन फुल, तो आप इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए ईएमआई प्लान सेलेक्ट करने के लिए आ गया है, तो आप जितने भी महीने के ईएमआई पर यह प्रोडक्ट लेना चाहते हैं आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि यहाँ पर थ्री मंथ के ईएमआई पर यह प्रोडक्ट हम लेते हैं तो यहाँ पर देखिए पंद्रह हजार चार सौ एक रुपए तीन महीने तक हमें ईएमआई पे करना होगा और यहाँ पर हमें सोलह परसेंट ब्याज देना होगा, यानी कि इंटरेस्ट हमें एक हजार दो सौ पाँच रुपए देना होगा। टोटल हमें यहाँ पर छियालीस हजार दो सौ चार रुपए पेमेंट करना होगा ईएमआई के रूप में, जबकि प्रोडक्ट का कीमत है चौवालीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए। यदि हम छह महीने की ईएमआई पर यह प्रोडक्ट लेते हैं, यहाँ पर देखिए ईएमआई के बारे में दिया हुआ है, तो आप जितने भी दिनों के ईएमआई पर यह प्रोडक्ट लेना चाहते हैं आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। हम यहाँ पर यह प्रोडक्ट तीन महीने की ईएमआई पर लेना चाहते हैं तो हम यहाँ पर थ्री मंथ सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर चूज ईएमआई प्लान पर क्लिक करेंगे। चलिए इसके बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे। इसके बाद आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए कार्ड सेव करने के लिए कहा जाता है, तो आप यहाँ पर सेव कार्ड एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर यदि आपको प्राइम मेंबरशिप लेने के लिए कहा जाता है तो आपको तीन सौ निन्यानवे रुपये प्रत्येक साल पेमेंट करना होगा। यदि आप प्राइम मेंबरशिप लेना चाहते हैं तो आप continue with prime shopping edition पर क्लिक कर लेंगे। चलिए हमें प्राइम मेंबरशिप नहीं लेना है तो हम नो thanks पर क्लिक करेंगे।
अब दोस्तों आपको इस तरह से ओपन हो जाएगा। चलिए इसके बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे। अब यहाँ पर देखिए पेमेंट डिटेल के बारे में दिया हुआ है, जैसे कि यह प्रोडक्ट चौवालीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए का है और हमें यहाँ पर टोटल इंटरेस्ट एक हजार दो सौ पाँच रुपए देना होगा। साथ ही हमें यहाँ पर तीन महीने तक ई एम आई पंद्रह हजार चार सौ एक रुपए प्रत्येक मंथ देना होगा। अब दोस्तों आपको यहाँ पर ध्यान देना होगा, जितना भी आपका ई एम आई है आपको प्रत्येक महीने ई एम आई पे करना होगा। यदि आपने ऑटो पे सेटअप करके रखा है तो फिर आपके बैंक अकाउंट से ऑटोमेटिक ई एम आई पे हो जाएगा। यदि ऑटो पे सेटअप करके आपने रखा है तो फिर आपको बैंक अकाउंट में टाइम से पहले बैलेंस रखना होगा। यदि आपके बैंक अकाउंट में इतना बैलेंस नहीं रहता है तो फिर बैंक की तरफ से आपको चार्ज लगता है, इस बात का आप ध्यान रखेंगे। चलिए इसके बाद आप यहाँ पर place your order and pay पर क्लिक कर लेंगे। अब आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आया होगा तो आप यहाँ पर अप्रूव पर क्लिक करके ओटीपी को ऑटोमेटिक फिलअप कर सकते हैं या फिर आप इस बॉक्स में ओटीपी को फिलअप कर लेंगे। चलिए हम अप्रूव पर क्लिक कर लेते हैं। अब आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना है, आपको यहाँ पर बैक नहीं करना है। जब तक यहाँ पर पेमेंट होता है तब तक के लिए आपको यहाँ पर वेट कर लेना है। यह देखिए पेमेंट हो रहा है। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए हमारा ऑर्डर प्लेस हो चुका है। तो इस तरह से आप लोग credit card के द्वारा ईएमआई पर कोई भी प्रोडक्ट खरीद सकते हैं। मैंने आपको डिटेल में बता दिया है। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। लाइक करना मत भूलिए। फिर मिलता अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।